Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा टॉपिक रहेगा राजस्थान के संत संप्रदाय। तो इसमें मैंने दो भागों में बांटा है इन संत संप्रदाय को, एक तो निर्गुण भक्ति वाले और दूसरा सगुण भक्ति वाले। तो सगुण और निर्गुण का अर्थ पहले जानना जरूरी है, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो सगुण जो भक्ति वाले होते हैं वो कौन होते हैं? सगुण भक्ति और निर्गुण भक्ति में यही अंतर होता है कि सगुण भक्ति वाले कहते हैं कि ईश्वर जो है उसके अनेक रूप होते हैं, ईश्वर का एक शरीर होता है जिनकी हम आराधना करते हैं। दूसरी तरफ जो है निर्गुण भक्ति वाले जो होते हैं वो क्या कहते हैं कि ईश्वर का कोई शरीर नहीं होता, बल्कि ये तो निराकार है, इसका कोई आकार नहीं होता है और ईश्वर जो है वो अमर है और ये सिर्फ एक है, यानी एक को पूजो, ये समझ लो हम उसी परमात्मा की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो निर्गुण जो भक्ति वाले हैं इसमें जसनाती संप्रदाय, विश्नोई संप्रदाय, लालदासी संप्रदाय, दादू संप्रदाय, राम स्नेही संप्रदाय और निरंजनी संप्रदाय, इनके बारे में हम पढ़ेंगे, जो ये मानते हैं कि ईश्वर जो है वो अनेक नहीं बल्कि एक हैं। और वहीं सगुण धारा या सगुण भक्ति वाले इसमें रामानंदी संप्रदाय हैं, निम्बार्क संप्रदाय, बल्लभ संप्रदाय और ब्रह्म या गौड़ीय संप्रदाय हैं। तो इनके बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे, विशेषकर हमें राजस्थान के संदर्भ में ही पढ़ना है। तो सबसे फर्स्ट है रामानंदी संप्रदाय, जो कि कहते हैं कि निर्गुण ईश्वर में विश्वास रखने वाले हैं रामानंदी संप्रदाय के लोग। और रामानंदी संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं वो हैं रामानंद जी। ठीक है, भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का श्रेय जाता है रामानंद को। वहीं पर इसकी शुरुआत जो होती है भक्ति आंदोलन की वो दक्षिण भारत में होती है और कौन करते हैं? रामानुजाचार्य। याद रखिएगा, रामानुजाचार्य ने भक्ति आंदोलन की शुरुआत दक्षिण भारत में की थी। वहीं पर रामानंद जो है वो दक्षिण भारत से उत्तर भारत लेकर आए थे किसको? भक्ति आंदोलन को, और यहाँ पर अलग जगह आई। इनके शिष्य रहे हैं संत कबीर, धन्ना, पीपा, सेन और रैदास। तो रामानंद जो थे, जो कि किसी भी जात पात में विश्वास नहीं रखते थे, निर्गुण ईश्वर में विश्वास रखते थे, तो इन्होंने अपने जो शिष्य हैं वो जात देखकर नहीं बनाए। अब देखिए यहाँ पर कबीर जो थे वो एक जुलाहा थे, धन्ना जो थे वो एक जाट थे, किसान थे, पीपा जो थे वो एक राजपूत थे। ठीक है, वहीं पर सैन जो था वो क्या था? नाई था।
और रैदास जो था वो हरिजन था, जाति से चमार थे। तो देखिए यहाँ पर किसी भी जात से उनको कोई मतलब नहीं था। वो कहते थे कि ईश्वर एक है, चाहे उसके लिए कोई किसी भी जात से आया हो। ठीक है, उनका हमेशा ये कथन रहता था कि जात पात पूछे ना कोई, हरि को भजे सो हरि को होई। ऐसी लाइनें जो थी वो किसकी थी? रामानंद की। यानी कि जो हरि को भज रहा है, हरि का भजन कर रहा है, तो उसे ही हरि की प्राप्ति होगी। यहाँ पर जाति पात जो है उसे पूछना बेकार है। राजस्थान में कृष्णदास जी पयहारी ने गलता जी जयपुर में नाथ पंथियों को हराकर रामानंदी संप्रदाय की पीठ स्थापित की। इंपॉर्टेंट लाइन है कि राजस्थान में कृष्णदास जी पयहारी ने रामानंदी संप्रदाय की पीठ स्थापित की थी। ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। कृष्णदास जी के शिष्य थे अग्रदास जी। इन्होंने सीकर के रेवासा में इस संप्रदाय की अन्य पीठ रखी। यहाँ पर दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। वो क्या है कि रामानंदी संप्रदाय की स्थापना जो है, जो पीठ जो है, वह कृष्णदास जी पयहारी ने राजस्थान में इसकी पीठ स्थापित की। वहीं इनके जो शिष्य रहे हैं अग्रदास जी, इन्होंने सीकर के रेवासा में इस संप्रदाय की अन्य पीठ स्थापित की थी। ठीक है, अगला देखिए, अगला जो संप्रदाय है वह है निम्बार्क संप्रदाय। तो निम्बार्क संप्रदाय किसने दिया? निम्बकाचार्य ने दिया। तो बहुत अच्छे से याद रह पाएगा, निम्बार्क संप्रदाय निम्बकाचार्य ने दिया, रामानंदी संप्रदाय जो है वो रामानंद ने दिया। लेकिन रामानंद जो थे वो निर्गुण ईश्वर में विश्वास रखते थे, वहीं पर निम्बकाचार्य जो हैं ये किसमें विश्वास रखते हैं? सगुण ईश्वर में विश्वास रखते हैं, सगुण भक्ति में विश्वास रखते हैं। इन्होंने जो सिद्धांत दिया वह है द्वैता द्वैत सिद्धांत। अब यहाँ पर इन्होंने देखिए द्वैत और प्लस अद्वैत ये सिद्धांत दिया। तो द्वैत का अर्थ क्या होता है कि आत्मा और परमात्मा दोनों अलग-अलग हैं, लेकिन इनका कहना है कि आत्मा परमात्मा अलग-अलग भी हैं और एक भी हैं। यानी इन्होंने ईश्वर, जगत और जीव, इनमें भेद भी है और भेद नहीं भी है, इस तरीके का इन्होंने सिद्धांत दिया। इस संप्रदाय के लोग राधा जी को भगवान कृष्ण की पत्नी मानते हैं। ठीक है, इस संप्रदाय के लोग क्या कहते हैं कि राधा जी जो थी वो भगवान कृष्ण की पत्नी थी।
राजस्थान में पीठ जो है वो कहाँ है? सलेमाबाद, किशनगढ़, अजमेर में है। आचार्य परशुराम जी ने स्थापित की थी। तो राजस्थान में इसकी पीठ स्थापित करने वाले कौन हैं? आचार्य परशुराम जी, ठीक है, जिन्होंने निम्बार्क संप्रदाय को स्थापित किया। कहाँ? सलेमाबाद, किशनगढ़, अजमेर में। नेक्स्ट संप्रदाय जो है वह है वल्लभ संप्रदाय। तो याद रखिएगा, वल्लभ संप्रदाय जो है वो सगुण ईश्वर में विश्वास रखते हैं। तो ये चीज मैं बार-बार बोल रही हूँ, सगुण और निर्गुण, जिसका अर्थ मैंने आपको पहले समझा दिया है कि सगुण ईश्वर वाले जो हैं, जो कि मूर्ति पूजा में बिलीव रखते हैं, जो कि जिसका भगवान का कोई आकार देकर उनको पूजते हैं और कहते हैं भगवान के अनेक रूप हैं। वहीं निर्गुण जो भक्ति वाले होते हैं वो कहते हैं ईश्वर एक ही है, उसके लिए किसी मूर्ति की आवश्यकता नहीं है। वल्लभ संप्रदाय जो है इसके प्रवर्तक हैं वल्लभाचार्य जी, ठीक है, वल्लभाचार्य जी जो कि सगुण ईश्वर में विश्वास रखते हैं। इन्होंने शुद्धाद्वैत सिद्धांत दिया। कौन सा दिया? शुद्धाद्वैत सिद्धांत दिया। तो इस सिद्धांत में ये कहा गया है कि जो भक्त होता है वो साधन निरपेक्ष होना चाहिए, यानी भक्त जो है वह साधनों के पीछे ना भागे। इस तरीके के सिद्धांत में ये कहा गया है कि भगवान जो है जब दयालु होंगे तो खुद ही उस जीव पर दया कर देंगे। तो भक्त को क्या करना चाहिए कि साधनों के पीछे पीछे नहीं भागना चाहिए, अपने कार्य जो है वो करते चले जाना चाहिए, ठीक है। इनका जो ग्रंथ था वह है अणुभाग्य, ठीक है। ग्रंथ कौन सा था? अणुभाग्य। वल्लभाचार्य जी ने वृंदावन में श्रीनाथ मंदिर की स्थापना की। इस संप्रदाय के लोग श्री कृष्ण के बाल स्वरूप की पूजा करते हैं। ये जो वल्लभाचार्य थे, ये कृष्ण देवराय जो थे विजयनगर के, तो उनके समकालीन माने जाते हैं वल्लभाचार्य जी, ठीक है, जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य में वैष्णव धर्म की स्थापना की थी। किसने? वल्लभाचार्य ने, ठीक है। और जो कृष्ण देवराय थे, इन्होंने वल्लभाचार्य को जगत गुरु कहा, महाप्रभु कहा, श्री मदाचार्य की उपाधि भी इन्हें दी थी। और कभी भी इन्होंने जो है वो संन्यास नहीं लिया था, ठीक है, संन्यास नहीं लिया था, पुष्टि मार्ग जो है इस पर बल दिया था वल्लभाचार्य जी ने। और इस संप्रदाय के लोग जो हैं वो श्री कृष्ण के जो बाल स्वरूप है उसकी पूजा करते हैं, क्योंकि ये लोग जो हैं वो सगुण ईश्वर में विश्वास रखते थे, तो मूर्ति पूजा में बिलीव तो रखेंगे। वल्लभाचार्य जी के पुत्र थे विट्ठल नाथ जी। कौन थे? विट्ठल नाथ जी। तो अकबर जो था, इन्होंने गोकुल और जैतपुर की जागीर जो है, इन्हें विट्ठल नाथ जी को दी थी। तो बल्लभाचार्य जी के जो पुत्र थे विट्ठल नाथ जी, इनको अष्टछाप कहा जाता है। किन्हीं किताबों में आपको जो है बल्लभाचार्य जो है, इनको कहा गया है अष्टछाप। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा। सोलह में दामोदर जी और गोविंद जी ने नाथ द्वारा के सिंहाड़ गाँव में श्रीनाथ जी की मूर्ति स्थापित की थी। तो श्रीनाथ मंदिर की स्थापना जो है वो वृंदावन में तो वल्लभाचार्य ने करवाई थी, वहीं पर नाथ द्वारा के सिंघाड़ गाँव में श्रीनाथ जी की मूर्ति स्थापित करवाई दामोदर जी ने और गोविंद जी ने। ठीक है, अन्य मूर्तियाँ जो हैं देखिए कोटा में भी करवाई मथुरेश जी, कांकरोली राजसमंद में द्वारिकाधीश और भरतपुर में मदन मोहन जी और गोकुल चंद्र जी की जो मूर्तियाँ जो है वो स्थापित करवाई थी। और यह संप्रदाय जो है वह पुष्टि मार्गीय संप्रदाय भी कहलाता है। तो पुष्टि मार्ग का अर्थ क्या होता है? भक्त को भगवान की ओर ले जाना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए विश्नोई संप्रदाय। तो विश्नोई संप्रदाय जो है जिनके संस्थापक जाम्भो जी हैं और जाम्भो जी का मूल नाम धनराज था। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि विश्नोई संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं जाम्भो जी, इनका मूल नाम क्या था? तो इनका नाम था धनराज। जाम्भो जी का जन्म जो है वह पीपासर नागौर में हुआ था भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में। ठीक है, और इनके पिता का नाम था पंवार वंशीय राजपूत लोहट जी और इनकी माता का नाम था हंसा देवी। चौदह सौ पचासी ईस्वी में समराथल बीकानेर में इन्होंने विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया था। तो क्या था कि माता पिता के जब इनका देहांत हो गया था तो उसके बाद इन्होंने घर त्याग दिया था। इसके बाद ये समराथल बीकानेर में आ गए थे। यहाँ पर रहते हुए इन्होंने सत्संग किया, हरि चर्चा की और यहाँ पर अपना जीवन बिताने लगे। उसके बाद चौदह सौ पचासी ईस्वी में यही समराथल में इन्होंने विश्नोई संप्रदाय जो है इसकी स्थापना की, इसका प्रवर्तन किया और इनके जीवन और विचारों पर जिन्होंने आचरण किया वो सभी क्या कहलाए? विश्नोई कहलाए। याद रखिएगा, इन्होंने विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया और इनके जीवन और विचारों पर जिन्होंने आचरण किया उन सभी को विश्नोई कहा गया। इन्होंने अपने अनुयायियों को उनतीस सिद्धांतों का पालन करने का आदेश दिया। ठीक है, तो इन्होंने कितने सिद्धांत दिए? 29 सिद्धांत। ठीक है, तो 20 जो है विश्नोई, उसी से याद रख पाएंगे, 20 और 9 कितने हुए? 29। ठीक है, तो बिश्नोई, इस तरीके से इन्होंने 29 सिद्धांतों का पालन करने का आदेश दिया। पर्यावरण के प्रति लगाव के कारण जाम्भोजी को पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है। ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया था कि किस संत को पर्यावरण के प्रति लगाव के कारण पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है, तो वहीं आपका आंसर रहेगा जाम्भोजी। ठीक है, क्योंकि ये जो संप्रदाय था इनका कार्य जो है वो अधिकतर ये रहता था कि जीवों का ज्यादा से ज्यादा कल्याण हो और वृक्षों की रक्षा की जाए। जाम्भोजी द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथ जम संहिता, जम सागर शब्दावली, विश्नोई धर्म प्रकाश तथा जम सागर हैं। याद रखिएगा, जाम्भोजी द्वारा रचित ग्रंथ के नाम हैं जम संहिता, इसमें देखिए जाम्भोजी का नाम आ रहा है, जम सागर शब्दावली इसमें भी आ रहा है, विश्नोई धर्म प्रकाश चूंकि विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक हैं जाम्भोजी, तो यहाँ भी आपको याद रखने में आसानी रहेगी, तथा जम सागर। जाम्भोजी ने 1536 ईस्वी में लालासर गांव में शरीर त्यागा। तालवा गांव के निकट इनकी समाधि है और जहां पर इन्होंने अपना शरीर जो है त्यागा था, उसके बाद इनकी समाधि जिस स्थान पर बनाई गई उस स्थान को हम कहेंगे मुकाम। ठीक है, उस स्थान को क्या कहेंगे? मुकाम। ये भी एग्जाम में आपके आ चुका है कि मुकाम जो है वह क्या कहलाता है। जाम्भोजी का जहां पर समाधि स्थल है उस स्थान को मुकाम कहते हैं। जाम्भोजी के कहने पर सिकंदर लोदी ने गो हत्या पर प्रतिबंध लगा दिया था। ये एक लाइन जो है वो याद रखिएगा कि सिकंदर लोदी ने गौ हत्या पर प्रतिबंध किसके कहने पर लगाया था, तो विश्नोई संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं जाम्भोजी, इनके कहने पर लगाया था। इनके मंदिर जो हैं वह फलोदी जोधपुर में है, जांभा और पीपाड़ में रामडावास और बीकानेर में जांगलू। तो ये मंदिर जो हैं वो भी याद रखने हैं और पूछे जा सकते हैं। चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे जिसमें इन तीनों का नाम होगा और चौथा अन्य दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि जाम्भोजी का मंदिर जो है इनमें से कौन सा नहीं है। तो याद रखेंगे जांबा, रामडावास और जांगलू, ये सभी मंदिर किसके हैं? जाम्भोजी के। नेक्स्ट जो संप्रदाय है वह है जसनाथी संप्रदाय। जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक हैं जसनाथ जी और इनका जन्म होता है चौदह सौ बयासी ईस्वी में कतरियासर बीकानेर में। इनके पिता का नाम था हमीर जी जाट, इनकी माता का नाम था रूपा दे और इनके गुरु का नाम था गोरखनाथ। ठीक है, जसनाथ जी ने 36 नियम दिए थे, जहाँ हमने जाम्भो जी का देखा, जाम्भो जी ने कितने नियम दिए थे? 29 नियम दिए थे अपने अनुयायियों को, और वहीं पर जसनाथ जी ने 36 नियम दिए। तो दोनों का याद रखना है, 36 नियम जसनाथ जी के हैं और जाम्भो जी के हैं 29 नियम। जसनाथी संप्रदाय के लोग जाल वृक्ष और मोर पंख को पवित्र मानते हैं। किसको मानते हैं? जाल वृक्ष और मोर पंख को पवित्र मानते हैं जसनाथी संप्रदाय के लोग। सिकंदर लोदी ने जसनाथ जी को कतरियासर के पास भूमि प्रदान की। तो सिकंदर लोदी जो हैं जसनाथ जी से प्रभावित हुए थे और इस वजह से इन्होंने दिल्ली का जो सुल्तान था सिकंदर लोदी, इसने जसनाथ जी को भूमि प्रदान की थी। जसनाथ जी ने अनेक कार्य किए थे। इन्होंने एक लोह पांगल नामक एक तांत्रिक था तो उसको जो है हराया था, उसका घमंड जो है वह तोड़ा था और राव लूणकरण जो थे इनको बीकानेर का राजपद पाने का जो वरदान दिया किसने? जसनाथ जी ने। और इन्हीं चीजों से खुश होकर दिल्ली के सुल्तान सिकंदर लोदी ने इनको कतरियासर में भूमि दी थी। ठीक है। जसनाथी गले में काले रंग का डोरा पहनते हैं, तो इनके जो अनुयायी होते हैं वो काले रंग का डोरा पहनते हैं। जसनाथी संप्रदाय के अनुयायी अग्नि नृत्य करते हैं। तो ये जो है इंपॉर्टेंट लाइन है कि किस संप्रदाय के लोग जो हैं वह अग्नि नृत्य करते हैं, तो वह जसनाथी संप्रदाय के अनुयायी होते हैं। तो इसके जो नर्तक होते हैं वो जसनाथी संप्रदाय के अनुयायी जाट सिद्ध कबीले के लोग होते हैं और इस नृत्य में केवल पुरुष ही भाग लेते हैं, महिलाएँ नहीं लेती हैं। और ये क्या करते हैं, ये जो अंगारे होते हैं उनके ढेर पर ये चलते हैं और फतेह फतेह का नारा देते हैं। ठीक है, तो उन अंगारों के ढेर को धूना कहा जाता है। ठीक है, और इसके अलावा भी जो नर्तक होते हैं अंगारों पर चलते हैं, मतीरा फोड़ना, हल जोतना, ऐसी क्रियाएँ जो हैं वो करते हैं जो कि काफी खतरनाक होती है। और इसके साथ साथ जो है वो गाना भी गाते हैं। तो इस तरीके का होता है अग्नि नृत्य, जो किसके द्वारा किया जाता है? जसनाथी संप्रदाय के अनुयायियों के द्वारा किया जाता है। 24 वर्ष की आयु में आश्विन शुक्ल सप्तमी को इन्होंने जीवित समाधि ली थी। तो जसनाथ जी ने 24 वर्ष की आयु में, जो कि छोटी ही आयु थी, इसमें कतरिया सर में जीवित समाधि ली थी आश्विन शुक्ल सप्तमी को। इनकी जो पीठ है, अन्य पीठ कहाँ है? मालासर बीकानेर में है, लिखमा देसर बीकानेर में, पुनरासर ये भी बीकानेर में, बमलू बीकानेर में, और एक नागौर में अन्य है पांचला। ठीक है, ये आपको याद रखने हैं। मालासर, लिखमा देसर, पुनरासर और बमलू ये बीकानेर में है। और वहीं एक और अन्य पीठ जो है, पीठ यानी मंदिर, वह पांचला नागौर में है।
जसनाथ जी के उपदेश जो हैं वह सिंबुदड़ा और कोंडा ग्रंथ में संग्रहित हैं। किसमें संग्रहित है? जसनाथ जी के उपदेश जो हैं वह सिंभूदड़ा और कोंडा नामक जो ग्रंथ है उसमें संग्रहित हैं। कतरिया सर जो बीकानेर में है, जसनाथ जी की तपोभूमि भी है और कर्मस्थली भी है और यहाँ वर्ष में तीन बार विशाल मेले का आयोजन होता है। आश्विन शुक्ल सप्तमी को, माघ शुक्ल सप्तमी को और चैत्र शुक्ल सप्तमी को। तिथि तो एक ही है, सप्तमी, आश्विन, माघ और चैत्र में इनका विशाल मेला जो है वो तीन बार लगता है। कहाँ? कतरिया सर बीकानेर में, जहाँ पर इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट जो संत हैं राजस्थान के, संत दादू दयाल। तो संत दादू दयाल का जन्म हुआ था कहाँ? 1544 ईस्वी में अहमदाबाद में। और इन्हें राजस्थान का कबीर कहा जाता है, क्योंकि इनकी कर्म भूमि जो है वह राजस्थान रही थी। और इनके गुरु का नाम था वृंदावन जी, जिनको बुड्ढन जी भी कहते हैं। इन्हीं से दीक्षा जो है ग्रहण करके ये सांभर में आके रहने लगे थे और इन्होंने उपदेश देना स्टार्ट कर दिया था। तो दादू जी के जो उपदेश थे, दादू जी री वाणी और दादू जीरा दुहा, तो ये एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आए हुए होते हैं वो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि दादू के जो उपदेश थे वह दादू जी री वाणी और दादू जीरा दुहा था। संत दादू दयाल की जो मुख्य पीठ है वह नरेना या नारायणा, दोनों नाम याद रखना है, नरेना या नारायणा, जो कि जयपुर में है। यहाँ पर इनकी प्रधान पीठ है। तो दादू जो थे वो 1602 ईस्वी में यहाँ पर आए थे, नरेना या नारायणा में। यहाँ पर इन्होंने काफी उपदेश दिए थे और इनकी जो प्रधान पीठ है वो यहीं पर है, नरेना या नारायणा में, जो कि जयपुर में पड़ता है। और उसके बाद इन्होंने यहीं पर अपना देह त्यागा था। कब त्यागा था? 1603 ईस्वी में ज्येष्ठ कृष्ण अष्टमी को इन्होंने अपना शरीर त्यागा था। भेराना के पहाड़ी के नीचे, भेराना की पहाड़ी के नीचे दादू खोल नामक स्थान पर दादू के पार्थिव शरीर को उन्हीं के कहने पर रख दिया गया। दादू पंथी इस स्थान को अत्यंत पवित्र मानते हैं। तो 1603 ईस्वी में इन्होंने अपना शरीर त्यागा था और दादू का जो पार्थिव शरीर था इसको इन्हीं के निर्देशानुसार ही पास की जो भेराना की पहाड़ी थी इसके नीचे जो दादू खोल इसे स्थान पर रख दिया गया और तभी से दादू पंथी जो हैं इस स्थान को बहुत ही पूजनीय, बहुत ही पवित्र मानते हैं।
पंद्रह ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में भगवान दास जो कि आमेर के थे, दादू जी की अकबर से भेंट जो है करवाई थी, ठीक है? याद रखिएगा, ये वाला एग्ज़ाम में कई एग्ज़ाम में पूछा गया क्वेश्चन है। किस तरीके से पूछा गया है? जहाँ पर आपकी मुगल काल पूछा जाता है तो वहाँ पर ये क्वेश्चन आया था कि अकबर से जो है दादू जी की भेंट किसने करवाई थी? तो वहाँ पर आपका आंसर था भगवान दास ने, ठीक है? कहाँ करवाई थी? फतेहपुर सीकरी में। कब करवाई? पंद्रह ईस्वी में करवाई थी। तो यहाँ पर आमेर में ही आकर रहने लगे थे दादू अपने 25 शिष्यों के साथ। दादू जी के एक सौ बावन शिष्य थे, जिनमें बावन जो हैं वो प्रमुख थे। दादू जी के उपदेश सरल भाषा या सदुकड़ी भाषा में दिए गए, जो कि आम लोगों को भी समझ में आ सके, ऐसे उपदेश दिए थे दादू जी ने। तो दादू ने ब्रह्मा, जीव, जगत और मोक्ष पर अपने उपदेश जो है वो दिए थे। दादू पंथियों के सत्संग स्थल जो है वह अलख दरीबा कहलाता है। तो यहाँ पर जो इनका सत्संग स्थल होता है उसे अलख दरीबा के नाम से हम जानते हैं। और ये लोग जो है कभी विवाह नहीं करते हैं, बल्कि गृहस्थों के बल्कि गृहस्थों के बच्चों को गोद लेकर अपना पंथ चलाते हैं। तो आजीवन ये लोग क्या विवाह नहीं करते हैं। यह संप्रदाय कई शाखाओं में विभक्त हो गया। तो 1603 ईस्वी में जो दादू दयाल थे, इन्होंने अपना देह त्याग दिया था। उसके बाद से ये संप्रदाय जो था वो कई शाखाओं में बट गया। तो ये एग्ज़ाम में पूछा गया है कि दादू दयाल की मृत्यु के बाद जो उनका संप्रदाय था वो कितनी शाखाओं में बट गया था? तो वो पाँच शाखाओं में बट गया था। याद रखिएगा इन पाँचों के नाम, ठीक है? क्योंकि अब जबकि पूछा गया है इन पाँचों के नाम के बारे में, तो ये भी पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर देखिए जो ये संप्रदाय है ये किसमें बट गया? खालसा, विरक्त, उत्तरादे, खाकी और नागा शाखा में। तो जो खालसा जो कि चल रहा था पहले, जो कि नारायणा नरेना में था, तो ये जो था गरीब दास जी जो कि दादू दयाल के बेटे थे, तो इस संप्रदाय के प्रवर्तक बने किसके? खालसा शाखा के। उसके बाद विरक्त शाखा जो है, इसमें कौन से अनुयायी आने लगे जो कि घूमते फिरते रहते थे। इस संप्रदाय के लोग जो हैं वो घूमते फिरते और जो गृहस्थ थे इन लोगों को दादू जी के उपदेश देते थे। तीसरी जो शाखा रही उत्तरादे, ये जो थे वह उत्तर भारत में चले गए। और चौथी खाकी जो शाखा थी ये अपने शरीर पर भस्म लगाते थे। वहीं पांचवी जो शाखा है नागा शाखा, जो कि सुंदरदास जी के प्रवर्तक रहे। सुंदरदास जी जो थे वो दादू दयाल के शिष्य रहे हैं, अनुयायी रहे हैं। तो ये जो शाखा थी नागा शाखा, ये लोग अपने पास हथियार रखने लगे थे, ठीक है। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि दादू दयाल के मृत्यु के बाद जो संप्रदाय कई शाखाओं में बट गया, जिसमें ऐसी शाखा जिसमें लोग जो है अनुयायी जो है वो अपने पास हथियार रखते थे, तो उसका क्या नाम है? तो याद रखिएगा वो है नागा शाखा। तो पांचों के नाम याद रखने हैं, खालसा, विरक्त, उत्तरादे, खाकी और नागा शाखा। दादू दयाल जी के एक सौ बावन शिष्य थे, जिसमें बावन तो प्रमुख थे, जिसमें रज्जब जी, गरीब दास, मिस्किन दास, सुंदर दास, बखना जी, माधव दास, ये सभी जो थे वो मुख्य थे। जिसमें देखिए रज्जब जी जो है इनके बारे में जानिए, इनका जन्म सांगानेर जयपुर में हुआ था और ये जीवन भर दूल्हे के वेश में ही रहे थे। इनकी पुस्तकें थी रज्जब वाणी और सर्वंगी। नेक्स्ट जो है सुंदरदास जी, इनके बारे में भी पूछा जा सकता है, जो कि नागा शाखा की स्थापना करते हैं और इनके जो लोग थे वो हथियार रखते थे पास में, जो कि मैंने आपको बताया। और जब मराठा आक्रमण होता है तो उस समय नागा शाखा जो है इन्होंने जयपुर के शासकों की सहायता की थी। किसने? जो सुंदरदास जी की नागा शाखा थी उसने। सुंदर विलास, सुंदर सार, सुंदर ग्रंथावली, ज्ञान समुद्र, ये सभी जो ग्रंथ हैं वह सुंदरदास जी के द्वारा लिखे गए। गरीबदास और मिस्किन दास जी दादू जी के पुत्र थे, ठीक है। तो पूछा जा सकता है दादू जी के पुत्रों के क्या नाम थे? गरीबदास और मिस्किन दास। तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट जो हम संप्रदाय करेंगे वह करेंगे राम स्नेही संप्रदाय, ठीक है। तो तब तक जो है वो आप लोग इन चीजों को रिवाइज करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.